आरेसपुर शेत्र की सिमावर्थी गाउं में आगजनी की घटनाएं लगातार बढ़ती जारी है गाउं में आग लगने से यह दूसरी घटना है जिससे किसानों को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा भाईगाउं के सिर्पंज विनीश शर्मा ने मौके पर पहुंच कर आग लगने के कारण तबाह हुई फसलों का जाज़ाल या सरकार से मांग करते वे कहा जरी किसानों के फसल को नुकसान पहुंचा है उन्हें सरकार के तरफ से उचित मुआफजा मिलना चाहिए जब तक गिहूं के कटाई का काम पूरा नहीं हो जाता तब तक कि शेत्र की बिजली सप्लाई बंद रखी जानी चाहिए इस घटा में किसान हर्बंस लाल सुभाश कुमार करनेल सिंग फसल की जलकर रात हुई इसले भी आई तक फाइबर गेट आया थे आग इसले नुकसान हो है यह जड़ी आज दी आगया बिजली दी लावरवाई ना लगी है जाद उन्हें नों पता है कि इसलें कनक पकी दिया है थे यह रहें यह के इन्हें ने एक्टिबेट रखी दिया एक दो कैजूल्टी होने वाले सी अगर तार बती चल दी तो कुछ साथी जान भी जा सकती जादा तो जादा जड़ी लावरवाई है बीजली डपार्टमर द सब्सक्राइब करते हैं लेफ्ट और राइट दो सब्सक्राइब करते हैं अगर लोग आप इंबत ना करते लाग ट्रक्टर लेके ना चल दे इसलिए कम से कम भी पाइंसों को मांचागा सड़ जानी सिकार रहा है आसी एल जी साब रिक्वेस्ट कर देंगे काड़ तू कर अब लेफ्ट नहीं पर नहीं यह पीएची एली टैंकी जगा दो नाल जगा होते उते रखें दो गटियां था सानुदे नुकसान ता कि आई तक जड़ा एकरी कल्चर दा मुंजी नुकसान वह निलब यह इदी कि आस रखांगे के गौर्मिंट ने लोग ने केसी सी इंश अगर आपने अभी तक जड़ा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और ताजा तरीन खबरों की ज़्यानकारी के लिए www.jkkabarnow.com पर देश-दुनिया की खबरे भी आप देख सकते हैं